नमस्कार, केम छो हिंदुस्तानियों। सबसे पहले मैं मोदी जी को नमन करना चाहती हूँ। कल बहुत ही सराहनीय कार्य किया उन्होंने। खेल रत्न से भगौड़े राजीव गांधी का नाम हटाकर ध्यानचंद जी के नाम पर वो अवार्ड करने के लिए, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि खेल रत्न उनके नाम पर होना चाहिए जो देश के लिए खेलते हो, जो देश का नाम आगे ला रहे हो, उसको सम्मान दिला रहे हैं, ना कि उनके नाम पर जो देश के साथ खेल रहे हो। और ये गांधी परिवार की जो नीयत है वो यही है कि देश को बर्बाद कैसे किया जाए। तो कतई इस भगौड़े के नाम पर ये खेल रत्न होना ही नहीं चाहिए था, लेकिन आज तक पब्लिक ने कभी वो इंटरेस्ट नहीं लिया, इस वजह से अभी तक ये चल रहा था। ना कभी हमारे जितने भी प्लेयर्स हैं, नेशनल जितनी भी अप, अपनी टीम्स है, ठीक है, आज तक मुझे नहीं लगता है कि कभी भी गांधी परिवार ने इन लोगों का मनोबल बढ़ाया हो या उनको कुछ सलाह दी हो या उनका स्टैंड लिया हो या उनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े रहे हो। इन लोगों ने सिर्फ सपोर्ट किया है पत्थर फेंकने वालों का, आंदोलन करने का, रास्ते पर भिखारियों की तरह बिरयानियां बट रही हो, वहाँ चार चार महीने बैठने वालियों का, इन लोगों का समर्थन करने के अलावा इन लोगों ने कुछ नहीं किया है। आप लोग जितने भी ये लोग वीडियो देख रहे हो, आप लोग, आप मुझे एक बात बताओ, 26 जनवरी को जो हुआ था, आज तक उसके लिए विदेशी महिला या उसका पागल बेटा या चोर उसका जो जमाई है जिसकी लुगाई है डेढ़ सौ रुपये की साड़ी पहनकर जो घूमती रहती है और घर में पाँच दस हज़ार रुपये के कपड़े वो एवे ही पहनती है, ऐसी नौटंकी बाज मुंह से फरदीन खान लगने वाली प्रियंका गांधी का कोई भी स्टेटमेंट 26 जनवरी पर आया हो तो बताओ। मतलब ये लोग चाहते हैं कि देश की गरिमा को नुकसान पहुंचे और इन लोगों का काम यही है आग लगाना। तो कल के लिए मैं मोदी जी का धन्यवाद करना चाहती हूँ और एक और बात बना बताना चाहती हूँ मोदी जी को कि अभी सोनिया गांधी सिर्फ गुलामों की आका है, बाकी इस देश के लिए वो कतई डिजर्विंग है ही नहीं, ठीक है। तो मुझे लगता है कि अभी जिस बंगलों में वो रह रही है दस जनपद पर, वो वहाँ किस बेस पर रह रही है, सबसे पहले तो लात मारकर उसको उस बंगले से बाहर निकाला जाए, उसको जहाँ भी रहना हो, उसका पागल बेटा जो तुगलक रोड पे रहता हो वहाँ माँ बेटा अकेले रह सकते हैं। तो दस जनपद का बंगलो अभी कभी उसको खाली कराकर लात मार के निकाल दिया जाए, ऐसी मेरी एक डिमांड है। और टोटियाँ उखाड़ने के लिए चोर के बच्चे अखिलेश को आप लोग ज़रूर बुलाना, क्योंकि उसको ये सब चीज़ों में वो माहिर है, क्योंकि ये सारी चांडाल चौकड़ी का यही काम है, देश बर्बाद करो। तो मैं चाहती हूँ कि इनको रास्ते पर लाने का काम मोदी सरकार ज़रूर करे और जनता का जहाँ तक सवाल है वो तो आपके सपोर्ट में ही है। तो इस बुढ़िया को लात मारकर दस जनपद से निकालो। भारत माता की जय।